हाय फ्रेंड्स, मेरे Nature Garden में आपका स्वागत है फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम फिर से एक बार एक प्ला कटिंग लेकर आई हूँ मैं। इसे आसानी से कैसे ग्रो करते हैं ये बताऊंगी आज मैं आपको। तो फ्रेंड्स, पहले आप ये देख लीजिए, ये wondering jew है, Hanging basket, ये भी वही है। ये और दो बास्केट हैं, ये सभी मैंने कटिंग से ग्रो किए हैं। काफ़ी आसानी से ये आ, कटिंग से ग्रो हो जाते हैं। तो मैं कल नर्सरी गई थी, तो नर्सरी में मुझे wondering jew दिखा, पर आप देख सकते हो कि ये प्लांट और इस कटिंग में काफ़ी डिफरेंट है। इसकी पत्तियाँ थोड़ी बड़ी है और इसका शेड इससे काफ़ी अलग है, पर है तो ये भी wondering jew का ही प्लांट। और ये एक मैंने कटिंग, तो आप देख सकते हो कि ये जो मेरा Hanging basket था ये धूप में था और ये छाँव में है। इसी कारण धूप की वजह से इसका जो पत्तियों का शेड देखिए धूप के कारण निकल चुका है और ये काफ़ी फ्रेश लग रहा है। तो ये सभी प्लांट मैंने दोनों कटिंग से ग्रो किए हैं। तो ये मुझे नहीं दिखी, मैंने इसकी प्राइस भी पूछी तो मुझे टू फिफ्टी रुपीज़ बताया। तो मैंने सोचा थोड़ी बहुत कटिंग ले लूँ, तो उनसे रिक्वेस्ट की, उन्होंने दो तीन कटिंग्स मुझे दे दी। तो फ्रेंड चलिए फिर क्यों टू फिफ्टी रुपीज़ खर्च करने, तो अपने घर पर ही कटिंग से ग्रो करते हैं ऐसे भरे हुए बास्केट Hanging के खूबसूरत। तो चलिए बताती हूँ इसे किस तरह ग्रो करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने पॉट बना लिया है। इसमें मिट्टी, कोकोपीट, थोड़ी सी मैंने काउ मैन्युअल पर अच्छे से डिकम्पोस्ट हुई हुई मैंने गोबर की खाद डाली है। इसमें थोड़ी सी नीम खली डाली है और इसमें मिट्टी से ज़्यादा मैंने थोड़ी बहुत मात्रा में, ज़्यादा मात्रा में मैंने कोकोपीट लिया है। मिट्टी उससे थोड़ी कम मात्रा में ली, क्योंकि हैंगिंग Hanging basket हमें ज़्यादा वज़न नहीं आ, करना चाहिए, इसलिए थोड़े हल्के फुल्के हो, हो रखने चाहिए उन्हें। इसलिए मैं कोकोपीट Hanging basket में मिट्टी से थोड़ी ज़्यादा मात्रा में ही लेती हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये जो कटिंग है ये थोड़ी आप इस तरह थोड़ी मोटी लीजिए। अभी यहाँ की नीचे नीचे की जितनी पत्तियाँ हैं मैं सभी की हटा दूँगी, ऊपर की दो तीन ही पत्तियाँ मैं रखूँगी और थोड़ी सी स्टेम भी इसकी थोड़ी सी कट करूँगी। देखिए फ्रेंड्स, मैंने नीचे की पूरी पत्तियाँ हटा दी है, थोड़ी स्टेम भी काट दी है। इस तरह से मैंने ये कटिंग्स बना ली है।
अभी आपको कुछ नहीं, आसानी से ये मिट्टी पूरी भुरभुरी है तो इसमें आपको ये कटिंग ऐसे इस तरह लगानी है। कोकोपीट होने के कारण मिट्टी काफ़ी भुरभुरी होती है, इसमें कोई भी कटिंग आसानी से लग जाती है। देखिए फ्रेंड्स, इस तरह और ऊपर से हम थोड़ा कटिंग्स लगाने के बाद थोड़ा पानी का स्प्रे कर देंगे। ओके फ्रेंड्स, हो गया। तो इसे कुछ दिन आप थोड़े से तेज़ धूप में मत रखिए, थोड़े से शेडी एरिया में रखिए। इसके रूट अच्छे से डेवलप होने के बाद जब पूरा पॉट भर जाने के बाद भी अभी धूप बढ़ बढ़ रही है तो इसलिए थोड़ा सा इसे छाँव में ही रखिए। तो फ्रेंड्स, इस तरह देखिए, अभी ये भी कुछ दिनों में इस बास्केट की तरह पूरा घना हो जाएगा। तो ये wondering jew का प्लांट काफ़ी दिखने में सुंदर लगता है। तो ये अलग वैरायटी मुझे मिली तो मैंने देखिए कटिंग ले ली है। तो आप भी ऐसे ही कहीं नर्सरी में गए, आपको मिलती है कटिंग तो आप भी आसानी से घर पर इसे लगा सकते हो फ्रेंड्स। तो ज़रूर लगाइए, खूबसूरत पौधा है ये काफ़ी दिखने में। देखिए पूरी तरह भर भर जाता है इस तरह। आप अभी इसकी भी दो चार ऐसे कटिंग में और काफ़ी सारे पौधे ऐसे बनाते रहती हूँ इस तरह। तो आप भी ज़रूर कीजिए फ्रेंड्स। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Okay friends, bye bye, happy gardening.